नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सीएचओ के रिगार्डिंग, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी। हरियाणा के अंदर अब बहुत सारी वैकेंसीज आप लोगों को देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि चुनाव का माहौल हो चुका है और जो विधानसभा इलेक्शन है उससे पहले पहले वैकेंसीज आएंगी और एग्ज़ाम भी होंगे और आप लोगों के सिलेक्शन भी होंगे, ज्वाइनिंग भी दे दी जाएगी। ठीक है, इस तरीके से जो वैकेंसीज है वो इलेक्शन के आसपास कंप्लीट यहाँ पे की जाती हैं। तो एक ऐसा ही आप लोगों को देखने को मिलने वाला है और अभी काफ़ी इम्पोर्टेंट है अपने मेडिकल फील्ड के अंदर जो ये सीएचओ की वैकेंसीज भी। ठीक है, तो ये Haryana CHO की जो वैकेंसीज रहने वाली हैं, ये कितनी वैकेंसीज आएंगी, कब तक आ सकती हैं, क्या कुछ सिलेबस रह सकता है, ठीक है, ये सब चीज़ें मैं यहाँ पे इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें और अपने इस वीडियो को लाइक तो अभी के अभी आप लोगों को करना ही है, इसके साथ अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आप लोगों को रेगुलर अपडेट मिलती रहे। और जैसे हमने व्हाट्सअप और Telegram Group बना रखे हैं, इसके अलावा Facebook Group भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये सभी Haryana Nursing Students नाम से हैं। ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को लिंक भी मिल जाएंगे, आप ज्वाइन भी कर सकते हो। और आ, कोई भी क्वेरी रहती है तो मेरे पास इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हो गई। अब बात करते हैं इस वैकेंसी के रिगार्डिंग। देखो, पहली बात तो ये कोई ऑफिशियली डाटा नहीं है, ऑफिशियली कुछ नहीं है, एक लमसम डाटा आप लोगों को बताया जा रहा है। नहीं ये कोई ऑफिशियली न्यूज़ भी मैंने बता दी तो वैकेंसी आएंगी आएंगी। ठीक है, हाँ, एक आइडिया मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, वैकेंसी आनी लगभग लगभग तय है। ठीक है, कब तक आएंगी वो सब चीज़ें भी कवर करेंगे। बात करते हैं अभी यहाँ पे एक तो दे रखे हैं टोटल सीएचओ, ठीक है, और यहाँ पे दे रखे हैं नंबर ऑफ वैकेंट पोस्ट। ठीक है, टोटल कितने हैं, तो वैसे तो ये डिस्ट्रिक्ट वाइज भी दे रखे हैं, बट लास्ट में टोटल करके भी बता रखे हैं। तो जो टोटल सीएचओ लगे हुए हैं, सॉरी, जो टोटल सीएचओ की पोस्ट संक्शन है वो है पच्चीस सौ उनचास। ठीक है, और वैकेंट कितनी है छः सौ उनसठ। तो इस तरीके से आप लोगों को आइडिया लग गया होगा, लगभग लगभग आपको छह सौ से साढ़े छः सौ वैकेंसी Haryana CHO की देखने के लिए मिल सकती हैं। ठीक है, और इसके अंदर अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट वाइज भी देख सकते हो आप लोग, जैसे अम्बाला के अंदर चौंतीस वैकेंट है, भिवानी में तैंतीस वैकेंट है, चरखी दादरी में तीस वैकेंट है, फरीदाबाद में पैंतालीस वैकेंट है, फतेहाबाद में छब्बीस वैकेंट है, गुरुग्राम में तीस वैकेंट है, हिसार में तिरपन वैकेंट है, झज्जर में उनसठ और जींद में चौंतीस, कैथल में पचास, करनाल में इक्कीस, कुरुक्षेत्रा में पंद्रह, नूह मेवात में पंद्रह, नारनौल में बीस, पलवल में आठ, पंचकुला में पाँच, पानीपत में तीस, रेवाड़ी में 24, रोहतक में 21, सिरसा में 55, सोनीपत में 28 और यमुनानगर में 23। इस तरीके से टोटल छः सौ उनसठ वैकेंट हो जाती हैं। तो लगभग साढ़े छः सौ के आसपास आप लोगों को ये वैकेंसी है जो कि देखने को मिल सकती है। अब बात करें कब तक देखने को मिलेगी, जहां तक मेरा आइडिया है जून के अंदर ही आप लोगों को ये वैकेंसी देखने को मिल सकती है। 7 जून को आचार संहिता हट जाएगी, उसके बाद आप लोगों को बहुत सारे नोटिस, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बिल्कुल एक तरीके से स्टार्ट हो जाएंगे, वैकेंसियों का, तबादलों का, ठीक है, ये सब चीज़ें प्रोसेस है सभी स्टार्ट हो जाएंगे जून 7 के बाद, ठीक है। और ये तकरीबन सितंबर तक चलेंगे। सितंबर तक आप लोगों की ज्वाइनिंग वगैरह भी करवा ली जाएगी, सब चीज़ें, ये सब चीज़ें प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। तो वैकेंसी कब तक आएंगी? जून के लास्ट या फिर थोड़ा सा हम डिले बोले तो जुलाई तक, फर्स्ट वीक तक, ठीक है। तो इनमें आप लोगों को ये वैकेंसीज हैं जो कि देखने को मिल सकती हैं। वैकेंसीज कितने आने वाली है? छः सौ उनसठ के आसपास, यानी कि साढ़े छः सौ के आसपास वैकेंसी Haryana CHO की देखने को मिल सकती है। अप्लाई कौन कर सकता है? तो कोई भी बीएससी Nursing वाला कैंडिडेट है, ठीक है, या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी वाला कैंडिडेट है, वो अप्लाई कर सकता है। बात रही रजिस्ट्रेशन की, तो कहीं का भी रजिस्ट्रेशन हो, हरियाणा का हो, राजस्थान का हो, पंजाब का हो, किसी भी स्टेट का रजिस्ट्रेशन हो, तो आप लोग इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। बीएससी और पोस्ट बेसिक बीएससी वाले, जीएनएम वाले एप्लीकेबल नहीं है, वो इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। मिनिमम क्वालिफिकेशन बीएससी Nursing या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी Nursing आपकी होनी चाहिए। किसी भी स्टेट का रजिस्ट्रेशन हो, किसी स्टेट से पास आउट हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात रही सिलेबस क्या आने वाला है, तो सिलेबस के अंदर 80 नंबर की तो आती है Nursing, ठीक है, और 20 नंबर में आती है आपकी मैथ, रीजनिंग और जीके, ठीक है। तो ये टोटल 20 नंबर के अंदर, तो ये आप लोगों का लगभग सिलेबस मैंने बता दिया है। Nursing की बात करें तो मेनली आपका कम्युनिटी हेल्थ Nursing, ओबीजी और पीडियाट्रिक एनाटॉमी, इसके अलावा जो साइकेट्रिक वगैरह भी थोड़ी बहुत आ जाती है, बट मेनली मैंने जो सब्जेक्ट बताए हैं जो टोटली इसी सब्जेक्ट से क्वेश्चन है आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो भी Nursing है वो कंप्लीट जरूर पढ़ें। कम्युनिटी, ओबीजी, पीडिया, इन सब्जेक्ट पर आप लोग थोड़ी अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि मैक्सिमम सिलेबस इसी में से आने वाला है, ठीक है। क्योंकि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर है तो कम्युनिटी के रिगार्डिंग ही क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलेंगे, उससे रिलेटेड है ओबीजी और पीडिया, ठीक है। तो ये सिलेबस आप लोगों का लगभग देखने को मिलने वाला है इसके अंदर।
तो टोटली जो भी है मैंने आप लोगों को बता दिया। फिर भी कोई क्वेरी रहती तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी manish.pandat नाम से है, आप मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे आप लोगों को रिप्लाई भी मिल जाएगा। इसके बाद जो अपना व्हाट्सएप ग्रुप बना रखे हैं एच एन एस नाम से, हरियाणा नर्सिंग स्टूडेंट नाम से ही है, टेलीग्राम भी है और फेसबुक भी है, आप सर्च भी कर सकते हो या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। आज की डेट में बीस हज़ार प्लस सब्सक्राइबर हो जाएंगे, जैसे जो भी होगा सेलिब्रेशन भी करेंगे और मैक्सिमम बच्चों तक ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।